नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent_Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों बाजार का हालचाल ठीक ठाक है, सत्रह पाँच सौ के आसपास बाजार ट्रेड कर रही है, ऊपर भी गई थी लेकिन कोई बात नहीं, प्रॉफिट बुकिंग आई है, ठीक है, होना भी चाहिए थोड़ा बहुत <laughs> यहाँ पर बाजार को स्टेबल होना चाहिए, जिससे कि हम एक बड़ी जो दौड़ दिखाएं उसके लिए हमारे पास एक बढ़िया बेस बन चुका हो। खैर न्यूज़ की बात करेंगे। देखो दोस्त, ये जो TELECOM_SECTOR में रिफॉर्म्स की बात चल रही है, यहाँ पर कुछ बड़े की एक्सपेक्टेशन बाजार मानकर चल रही है, इसीलिए आप आज आइडिया को देखोगे तो ये पंद्रह परसेंट ऊपर ट्रेड कर रही है ये कंपनी। दस रुपये से आप देखेंगे पैंसठ प्रतिशत ऊपर ये कंपनी ट्रेड कर रही है, महज एक महीने भी अभी नहीं हुए, और ये बड़ी बात है। आइडिया का स्टॉक पैंसठ परसेंट भागा है कुछ ही दिनों में। आपको दिखाऊं RCOM आज शायद बीस परसेंट ऊपर है, कितना, हाँ बीस परसेंट के अपर सर्किट पे ट्रेड कर रहा है RCOM। सोच कर देखिए कितनी बड़ी बात है। ठीक है, न्यूज है, हम कोशिश करेंगे कवर करने की। जो कंपनियां एकदम खत्म सी थी उनके लिए एक रे ऑफ होप जैसी चीज है ये। देखते हैं सरकार किस तरफ से, किस तरीके से इस चीज़ को आगे बढ़ाएगी, रिफॉर्म्स किस तरीके के होंगे। कुछ और स्टॉक्स का जिक्र करेंगे। विंडलास बायोटेक, यहाँ पर आज बढ़िया तेजी बनी पाँच परसेंट की। कल ये स्टॉक आपको बताया जा चुका है, एक बढ़िया बेस बनाया था, आ, आपको मैंने पहली बार ये स्टॉक रिकमेंड किया है, तो थोड़ा यहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए। टीएसएल पे एग्जिट कर लीजिएगा। बाकी तीन चार पाँच प्रतिशत की वैल्यू क्या होती है वो आपको पता है। ट्राइडेंट की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। कुछ लोग पूछ रहे हैं कि सर फिर बता दीजिए अब क्या करें, अब क्या करें। अरे भाई जब बताए थे तो थोड़े मज़े ले लीजिए, जाकर वीडियो देखना आपको कहाँ पर क्या बताया गया था। बाकी यहाँ पर तो यार जो यहाँ पर कहने पर जिसको यहाँ पर समझ में आया होगा, जो वैट वाली वीडियो देखा होगा, वो बहुत ही आसानी से खुद अपने डिसीजंस ले सकता है, उसे किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, हिंदुस्तान जिंक की बात करेंगे। आज फिर यहाँ पर तगड़ी तेजी आपको डेढ़ परसेंट की देखने को मिल रही है, काफ़ी तेजी से भागा ये स्टॉक। ये सब स्टॉक्स हमने कवर किया। हाँ, एक और स्टॉक है यस बैंक। दोस्त ये स्टॉक क्यों भागा है, क्योंकि इनका जो एक्सपोजर है ना TELECOM_SECTOR में वो बढ़ा है, और अगर सरकार TELECOM_SECTOR को थोड़ी सी भी राहत देती है तो यस बैंक के लिए वो एक बड़ी बात होगी। SBICARD पे काफ़ी सवाल आए हैं, मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। SBICARD आ जाओ भाई, SBI card, ठीक है, ये आज गिरा साढ़े पाँच परसेंट। न्यूज आ जाएगी, टेक्निकली कोई स्टॉक कमज़ोर हो जाएगा, एक हज़ार के लेवल को तोड़ जाएगा, तो ये सब हो जाता है। इसीलिए तो, इसीलिए तो स्टॉप लॉसेस होते हैं सही समय पे एग्जिट करने के लिए। ठीक, कहाँ क्या हो जाए वो नहीं पता होता है, समझ रहे हैं। हाँ, टेगा का IPO_STATUS आ गया है, बहुत सारे लोगों को रिफंड भी मिल गया होगा, जिनको नहीं मिला वो इंतज़ार कर लें थोड़ा सा। टेगा वाला आईपीओ आपको मिला या नहीं ज़रा सा बताइएगा। बाकी ये जो अपने मिनिस्टर साहब हैं, टेलीकॉम मिनिस्टर, इन्होंने कंपनियों से सलाह मांगी है नए रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पे, और ये काफ़ी अच्छा कदम है, ठीक है, देखते हैं आगे क्या अपडेट होगा, हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। बाकी बाज़ार एक बार फिर से सत्रह पाँच सौ के ऊपर निकली है। Let's hope for the best कि अब बाज़ार स्टेबल हो जाए सत्रह पाँच सौ के ऊपर और हमको एक धूम धड़ाका होते हुए दिखाई दे आने वाले दिनों में। अभी आपसे विदा ले रहे हैं, कुछ यही स्टॉक्स थे जो थोड़े से रडार पे थे, कुछ स्टॉक्स में आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी भी मिली होगी। आज BPCL ने सुबह सुबह 400 का लेवल पार किया था। एक मिनट, BPCL ऊपर के लेवल से ये फिसला है, एक कैंडल थोड़ी सी बुरी बन गई है आज, लेकिन कोई बात नहीं। 400 का लेवल इसने पार किया दबाकर, वाह राइटर्स गजब मजा लूटते हैं, गजब मजा। लेकिन ठीक है, ठीक है, बुरा नहीं है। एक बार के लिए रेजिस्टेंस पार करो, आप 400 के साइकोलॉजिकल लेवल पे जाओगे, नीचे आओगे और यहाँ पर जो कमज़ोर ट्रेडर्स होते हैं उनको बाहर करने की एक बार कोशिश की जाती है। एक बार के लिए याद रखिएगा तीन सौ अट्ठासी, तीन सौ सत्तासी रुपए के स्टॉप लॉस के साथ टेक्निकली आपको यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए। बाकी जिनको यहाँ पर वैल्यू दिखाई देती है वो किसी भी रेट पे इस स्टॉक को अभी 400 के नीचे तो एकदम वैल्यू बाइंग है ही, यहाँ पर आप कहीं पर भी खरीद सकते हो। और अगर आपने कहीं पर भी खरीदा है आपको कोई भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अपर लेवल्स पे भी अगर आपके पास पोजीशन है तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, चार सौ, साढ़े चार सौ का भी रेट भी आपको ये कंपनी दिखाएगी, जल्द ही दिखाएगी, मैं यही उम्मीद करता हूँ। बाकी समय तो आपको देना ही चाहिए इस स्टॉक को। जाते जाते हम सभी के चहेते स्टॉक का जिक्र कर लेते हैं। ITC आज ये चार परसेंट भागा है। <laughs> चलो भागा तो पौने चार परसेंट ऊपर अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। चलो यार, इस बार ऊपर जाना तो नीचे मत आना, क्योंकि नीचे अच्छा नहीं लगता है जब तुम आते हो। ठीक है, थोड़ा कहा माना करो, ऊपर जाओ। हाँ, जो लोगों ने स्टॉक नहीं खरीदा है, पेशेंस यही है ना, पेशेंस टेस्टिंग होती है और जब स्टॉक भागने लगता है फोमो का शिकार हम लोग हो जाते हैं। पेशेंस दिखाना ही पड़ेगा, कोई भी अच्छा स्टॉक होगा वो समय लेता है। कभी-कभी तो एक छः छः महीने, एक एक साल स्टॉक चलते ही नहीं है, उसके बाद जब चलते हैं आप कहते हो अरे यार इतना अच्छा चलने वाला था ये स्टॉक, हमें पता ही नहीं था, नहीं तो हम लेकर बैठे होते। बस यही होता है ना, फोमो का शिकार होने से बचना है तो अपने पास पीस ऑफ माइंड लाइए और स्टेबिलिटी जब तक नहीं आएगी कैसे होल्ड कर पाओगे स्टॉक्स को। हालचाल ठीक ठाक है, जल्दी मिलेंगे, नमस्कार।